Hello students, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे और आपके अपने चैनल brown study में। आज मैं आपके लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट gk का टॉपिक लेकर के आया हूं, जिसमें मैं आज आपको बताने वाला हूं प्रमुख खेलों से संबंधित कप एवं ट्रॉफियों के बारे में। जैसा कि आपने सुना होगा कि Irani cup, Durand cup, Davis cup, Ranji trophy, Duleep trophy, इस तरीके से आपने काफ़ी नाम सुने होंगे। तो आपको पता होना चाहिए कि ये किस खेल से संबंधित है, क्योंकि हर एक एग्जाम में कम से कम वन क्वेश्चन तो इससे आता ही आता है। तो इसलिए आपको अगर अपना वन क्वेश्चन का एग्जाम जो है वो अगर आपको एक क्वेश्चन आपका बचाना है, एक नंबर आपको प्राप्त करने हैं, तो इस वीडियो कंप्लीटली पूरा बात जरूर करिएगा। तो देखिए यहाँ से आपका आज का टॉपिक स्टार्ट होता है। ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आज का वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन दिया है, बोला गया है ईरानी कप किस खेल से संबंधित है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आपको राइट आंसर बताना है। Option A cricket. आपको पता होना चाहिए कि क्रिकेट खेल से संबंधित है ईरानी कप। ईरानी कप जो है वो क्रिकेट में दिया जाता है। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर दिया गया है, बोला गया है यहाँ पर डूरंड कप किस खेल से संबंधित है। यहाँ आपको बताना है डूरंड कप के बारे में किस खेल से संबंधित है। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं, आपको राइट आंसर बताना है। Option D football. आपको पता होना चाहिए कि फुटबॉल जो है उसमें डूरंड कप से संबंधित आपसे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि डूरंड कप किस खेल से संबंधित है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पर्पज से, इसलिए इस क्वेश्चन को ज़रूर से ज़रूर लर्न कर लीजिएगा। कॉपी पेन लेकर के आप बैठिए और जितने भी मैं आपको आज क्वेश्चन बताऊंगा उन सभी को नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि सभी के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पर्पज से। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है, बोला गया है यहाँ पर डेविस कप किस खेल से संबंधित है। बताना है आपको डेविस कप किस खेल से संबंधित है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option A tennis. Davis cup जो है वो आपका टेनिस से संबंधित है। नेक्स्ट में आपसे बोला जा रहा है ध्यानचंद्र ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है। यहाँ आपको बताना है कि ध्यानचंद्र ट्रॉफी जो है वो किस खेल से संबंधित है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option C hockey. आपका जो ध्यानचंद्र ट्रॉफी है वो हॉकी खेल से संबंधित है। आपको पता होगा ध्यानचंद्र जो थे वो उनको बोला जाता था मेजर ध्यानचंद्र, जो कि हमारे हॉकी के महापुरुष थे। आप बोल सकते हैं एक तरीके से हॉकी में उनका नाम जरूर से जरूर आता है। जिस तरीके से क्रिकेट में सचिन तेंदुलकर जी का नाम आता है, उसी तरीके से हॉकी में ध्यानचंद्र जी का नाम आता है। इसलिए इस ट्रॉफी का नाम ही रख दिया गया है ध्यानचंद्र ट्रॉफी। और ये किससे संबंधित है, तो हॉकी से संबंधित है। नेक्स्ट, रणजी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option C cricket. आपको पता होगा कि क्रिकेट जो होता है वो रणजी ट्रॉफी हो गया और भी काफ़ी सारी ट्रॉफी होती हैं, उनमें ये यूज़ में लाया जाता है। तो रणजी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है, तो क्रिकेट से संबंधित है। आपने काफ़ी बार न्यूज़पेपर वगैरह में सुना भी होगा रणजी ट्रॉफी के बारे में। नेक्स्ट, दिलीप ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? आपको यहाँ पर बताना है दिलीप ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है। चार ऑप्शन आपके पास हैं, राइट आंसर बताना है। Option A cricket. Cricket से संबंधित रखने वाली कौन कौन सी हैं? तो आपकी दिलीप ट्रॉफी भी आती है और रणजी ट्रॉफी भी आती है, जिसमें से इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा क्रिकेट। नेक्स्ट, राइडर कप किस खेल से संबंधित है? यहाँ आपको बताना है राइडर कप जो होता है वो किस खेल से संबंधित है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option C golf. आपको पता होगा गोल्फ एक ऐसा खेल होता है जिसमें से आपको इस तरीके से दे दिया जाता है, यहाँ पर एक छेद होता है, वहाँ पर एक डंडा लगा होता है जिसमें फ्लैग लगा होता है, और यहाँ पर किसी भी प्लेयर को खड़ा कर दिया जाता है और उससे कहा जाता है कि इस गोल्फ के बैट को उसको पकड़ा दिया जाता है, वो जो गोल्फ स्टिक होती है, और उससे कहा जाता है कि इस बॉल को आपको इतनी तेज़ ढकेलना होता है कि इस पर आपका पूरा चला जाए, ठीक है, बॉल। तो यहाँ पर आपको बताना है कि राइडर कप जो है वो किस खेल संबंधित है, तो गोल्फ से संबंधित है। नेक्स्ट, थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? यहाँ पर आपको बताना है थॉमस कप किस खेल से संबंधित है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option B badminton. Badminton संबंधित रखने वाला जो कप है वो है आपका थॉमस कप। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है, बोला गया है यहाँ पर अखिल भारतीय रामू मेमोरियल ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option C basketball. Basketball से संबंधित है अखिल भारतीय रामू मेमोरियल ट्रॉफी। नेक्स्ट में बढ़ेंगे। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है, बोला गया फेडरेशन कप किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option C volleyball. Volleyball एक ऐसा खेल है जिसमें आपके कप जो होते हैं उनमें से एक कप का नाम है फेडरेशन कप, जो कि पुरस्कार के रूप में विजेता टीम को दिया जाता है। नेक्स्ट आपको दिया गया है 11th number, बोला गया है सुंदर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option D cricket. Cricket से संबंध रखती है सुंदर ट्रॉफी। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है 12 नंबर, बोला गया है संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option B football. Football से संबंधित है संतोष ट्रॉफी। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है, बोला गया नारंग कप किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option D badminton. Badminton से संबंध रखने वाला कौन सा कप है आपका? तो नारंग कप है। नेक्स्ट हम बढ़ेंगे। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया है, बोला गया कोनिका कप किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option D badminton. आपको ध्यान में रखना है कि बैडमिंटन जो है वो कोनिका कप से भी संबंधित है और आपका साथ ही में ऊपर मैंने क्वेश्चन बताया था उससे भी संबंध रखता है, जो कि है नारंग कप। चलिए बढ़ेंगे नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है खेतान ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है।
ऑप्शन सी शतरंज। शतरंज से आपका खेतान ट्रॉफी संबंधित है। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर बोला गया है बेटन कप किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option C hockey. Hockey से आपका बेटन कप संबंधित है क्योंकि बेटन कप जो होता है वो हॉकी में ही होता है। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है, बोला गया आईसीसी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज का। चार ऑप्शन दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option D cricket. आपको पता होगा आईसीसी जो है वो क्रिकेट की शाखा है, आप बोल सकते हैं क्रिकेट की मेन फ्रेंचाइजी है आईसीसी। और आईसीसी ट्रॉफी जो है वो स्वाभाविक सी बात है कि क्रिकेट से संबंधित होगी क्योंकि क्रिकेट की ही एक शाखा है या बोल सकते हैं मेन फ्रेंचाइजी है। नेक्स्ट हम बढ़ेंगे। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर दिया गया है 18 नंबर, बोला गया हाफ मैन कप किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। ऑप्शन ए टेनिस। टेनिस से संबंध रखता है हाफ मैन कप। नेक्स्ट में बढ़ेंगे। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है, बोला गया गोल्डन ईगल ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option C basketball. Basketball से संबंधित है गोल्डन ईगल ट्रॉफी। नेक्स्ट में बढ़ेंगे। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है 20 नंबर, बोला गया है Azlan Shah cup किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। ऑप्शन सी हॉकी। हॉकी से संबंध रखने वाला जो कप है वो है आपका अजलान शाह कप। नेक्स्ट में बढ़ेंगे। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है 21 नंबर, बोला गया है चार मीनार चैलेंज कप किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option A cricket. Cricket से संबंध रखने वाले मैंने अभी तक आपको काफ़ी सारे कप के बारे में बता दिया है और एक आपका कप ये भी आता है Char Minar challenge cup. Next हम बढ़ेंगे। बोला गया रोवर्स कप किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option A football. Football से आपको मैंने काफ़ी ज़्यादा बता दिए हैं कि ट्रॉफी और कप कौन कौन से आते हैं फुटबॉल से रिलेटेड, तो यहाँ पर आपका एक कप और निकल के आता है जो कि है रोवर्स कप। नेक्स्ट में बढ़ेंगे। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है, बोला गया कोलंबो कप किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option A football. ये जो कप है कोलंबो कप, ये भी आपका फुटबॉल से रिलेटेड है। इससे पहले मैंने बताया रोवर्स कप, वो भी आपका फुटबॉल से रिलेटेड था। नेक्स्ट में बढ़ेंगे। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है, बोला गया रंगा स्वामी कप किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। Option B hockey. Hockey जो है उससे संबंधित कौन कौन से आपके निकल के आते हैं, तो आपको मैंने पहले ही ऑलरेडी बता दिए हैं काफ़ी सारे। और यहाँ पर आपका एक और निकल के आता है जो कि है रंगा स्वामी कप, जो किससे आपका संबंधित है, तो हॉकी से संबंधित है। नेक्स्ट में बढ़ेंगे। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है 25, बोला गया सूडान कप किस खेल से संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सूडान कप किस खेल से संबंधित है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है।
Option B polo. Polo जो आपका खेल होता है उससे रिलेट कौन कराता है? तो उससे रिलेट कराता है सूडान कप। सूडान कप जो है वो पोलो खेल का लोकप्रिय कप माना जाता है। यहाँ से आपके जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो सभी के सभी समाप्त होते हैं। आज मैंने आपको जितने भी कप के बारे में बताया है सभी के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में है, इसलिए इन सभी के सभी क्वेश्चंस को बिल्कुल अच्छे से रट लीजिए। और साथ ही साथ इनका जो pdf है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। telegram channel में मैं डेली के डेली pdf की लिंक प्रोवाइड करा देता हूँ, तो वहाँ से आप ज़रूर से ज़रूर telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आप कोई भी लेटेस्ट मिस ना कर पाएँ। और साथ ही साथ ये वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए, क्योंकि मैं रेगुलर आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूं, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही साथ telegram channel का लिंक दे दिया है, ज्वाइन हो जाइए। और इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा ताकि उनको भी थोड़ी नॉलेज हो सके। कल मिलता हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।